गुद इमनिंग एब्रिवान सशिकाल जी बहुत बहुत स्वागत है सारे ही स्टुडेंट्स ना एरुडेशन स्टाड़ीज दे ओफिशिल चानल ते जित्थे सी कर्याल जी पंजाबी साहित दे त्यारी और आजकर लसी ये वाला चड़े सेशन है स्पैसेफिकली लेके आरहे है लेक्षटर केडर दे पेपर दे ली और एट टी दे पेपर दे ली राइट मास्टर केडर लेता इंपटन्ट है है और राइट देखो ऐस टाइम जेड़ तवाड़े हून पेपर्ये सारे अलाइंड है गिनिन न बस एनना देवेच किसे भी टा अधुनिक काव गुर्मत काव सूफी काव इस सारा कुछ अल्रेडी कार चुकियां ते हुन जो असी अज करना या सेशन इस दे विच असी कहानी कारा नो जस्ट शुरू किता है ता कहानी कारा ने विच जडे अज सदे सब तो पहले कहानी कार रहांगे एटीटी दी सलेबस दे अकॉडिंग ओ हैगे ने सुजान सिंग जी ओके ता सेशन नो फटा फट शेर कर दो सो देट कि अपा सेशन नो स्टार्ट कर सकी है मैं भी इक वरी लिंक क्रिएट कितना थोड़ा लेट ता उन्हों मैं फट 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 लिंक नो शेर कर दा ओके ता तक तुसी भी कर दो आज तुसी शायद न्यूज पढ़ी होगी कि जल्दी ही लाइक काफी सारे जगां दे उपर जड़ी अपनी गवर्मेंट है टीचिंग डे एक्जाम्स दुबारा तो लेके आ रही है ठीक है ता उन्दे विज फिर मास्टर केड़ वाले ता हुन बिलकुल त्यार रहें किस तुसी सारे जोने प्रॉपर तरीके देनाल अपनी त्यारी स्टार्ट कर दो ओके शुरू कर दिया फिर आज ते सेशन नो जिस दे विच पहला प्रशन तो आडे सामने है देखो आज ना पंदरा क्वेशन नहीं आने है आज टोटल ट्वेंटी क्वेशन बने है उन्दे त देखो सुजान सिंग बारे तुसी सही कथन चुनना है ठीक है समाज वादी विचारता रहा देतार नी यथार्थ वादे नेडे रचनामा करन वाले माक्स वादी विचारता रहा तो सेद लैन वाले या फिर सारे पहले देली तो अड़ा अंसर सी आ रहे है बट इस ता अंसर होएगा डी मतलब ए सारे दे सारे सान्वे ता पता ही है कि न दे जड़ी परसिद्धी है ओ होई सी बतोर पंजाबी कहानिकार ओके ता एन्ना दे बारे दे विच ए तिन्नों तुसे याद रखने है कि एक ता सम समाजवादी विचार तारा बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है जिन्नों एन्ना ने तारन किता होया सी दूसरा एन्ना दिया रचनामा दे विच तो अन्नों असलियत ज्यादा दिखाई दिन दिया यानि कि यथार्थ वाद दे काफी नेड़े हुं दिया एन्ना दिया उस दे विच समाजिक विश्या नू जादा छूण दी कोशिश किती है लोका नी पीड नू दिखान दी कोशिश किती है और अपनिया कहानिया नू लिख दे होई एनना ने माक्स वादी विचार तारा तो प्रोपर सेध लई है ठीके जी अगे देख देया दूसरा प्रशन कहानिया विच खास करके किन्ने तरह दे पातरहन एक दो तिन या फिर चार देखो बचा कई वारी हो सकता है कि मैं लिंक लेट क्रियेट करां या फिर मैं शेर ना कर सकां तब तुसी अपने आप ही अठ वजे एरुडिशन स्टाडीज नू लाइक सर्च करना है यूट्यू उत्तर आया जो के बिल्कुल ठीक है तिन तरह दे एनना दे लाइक विचार मिल देने ठीक है सॉरी पातर मिल दे है पहले एदाने पातर ने जेडे की बहुत गरीब है गया है और जेडे शोशन दा शिकार ने ते दूसरे केड़े है गरीबाने उल्ट कोन आजेगा पुंज जेडे तीसरे पातर ने ओ केड़े हुंदे है जेडे ना ता अपना शोशन करवाना चांदे है ते ना ही दूसरेयां दा शोशन करना चंगा समझ दे है ता ए हो जानगे चेतन वरग दे पातर ठीक है ता इस तरह तिन तरह दे पातर है जेडे की सननु सुजान सिंग जी दि विच्चे दिखाई दें दें तीसरा है सुजान सिंग्नु कीना ने पालिया दादा दाधी चाचा चाची नाना नानी या फिर प्रा और पापी प्रशन नंबर तिन डेले आंसर करो Сुजान सिंग्नु कीना ने पालिया येस प्लीज ding छी नोटिफिकेशन ओन कर ले ना, ठीक है? ओके, तीसरे दा बिल्कुल ठीक है, जिन्ना ने वी C आंसर किता, यानि की एनना दे नाना नानी जी ने आना नू पाले आ सीगा, एनना दे पिता जी दा नाम सी हकीम सिंग, ते माता जी दा नाम जमना देवी, ओके, किते किते पिता जी दा नाम बूटा सिंग भी मिल दा है, पर एनना दे नाना नानी दे कार कोई पुत्तर नी सीगा, इसलिए ओना ने सुजान सिंग नू गोद ले लेया, ते उस तो बाद फिर जड़ा अपना बच्पन है गया, एनना ने नाना नानी जी दे नाल ही बि जानमी, चोथे प्रशन देली आंसर करो जी की होएगा, केडा वात्तवर्न चित्रया है, अमरित पाल जी मेरा सिरफ टेलीग्राम ते ग्रूप है गया, पेड ग्रूप दे विच वाट्साप दा ग्रूप भी है, ओके, जी आंसर करो प्रशन नंबर चार दे लेई, पहला आ अंसर आ रहे है, बंगाली बिल्कुल ठीक है, उन एना दिया कहाणियां दे विच बंगाली वात्तावर्न आया कितों, मैं तो नो हुने दस्या, येना दे नाना नानी का और कोई बेटा नहीं सी ते इसलिए उना नाना गोद लेया सीगा, ते ओ कित्थे रहन दे सी, कलकत्त दे विच बंगाल दे विच जिस करके जदो एह साहतिक जीवन दे विच आयसी ता एना दिया रचनामा दे विच बंगाली वात्तावरन बहुत ज्यादा दिखेगा, बात दे विच फिर एना दे नाना जी दी डेथ भी हो जान दी है, ते एना नो फिर नानी जी कल्ले ही पै एहे सारे पंजवे प्रशन दिली आंसर करो की होगा येस एक्जाक्टली बिल्कुल ठीक है जिन्ना ने आंसर कर दिता तव्याँ वाला वाज्जा ओके एक्चली एन्ना ने जड़ी बीए किती सी उखालसा कालज अमरिसर तो ये किती सी ते खालसा कालज पढ़दे होगी एन्ना ने अपना पहला लेक लिख्या जिस दा सिलेक की हैगा सीगा तव्याँ वाला वाज्जा ठीके जी ता एहे याद रखने है अग्गे चल देया अब्दी मौत कुल्फी सारे छेमे प्रशन देली आंसर करना है मजदूर वरग असी देख्या सी ना कि अन्ना दे पहले पातर केड़े हुं दे सी मजदूर वरग वाले गरीब जिन्ना दा शोशन किता जान दे राइट ता एन्ना वीचो केड़ी कहानी है जड़ी की पुरान दी हालत दिखाई गई है राब्दी मौत विच्वी ते कुल्फी विच्वी अग्या सी एवलियां कहानियां डिसकस भी करांगे थ्रू आउट दिस लेक्चर ओनली ओके ठीक हैं अग्ये चल दे आप प्रशन नंबर साथ सुजान सिंग ने बतौर प्रिंसिपल भी नहीं नहीं अमन जी एक्चली ना उन्दी पीडिएफ क्रियेट ही नहीं होई सी उस टाइम भी स्टूडेंट्स ने बहुत जादा कोशिश किती सी गी की मिल जाए और आई ट्राइड अलोट बट हो नहीं पाया राइट तथ उन्हों उते स्क्रीन शोट ही लेने पैन ग सत्में दिली आंसर आ रहे है बी यानि गुरुनानक कालज गुर्दासपुर जो के बिल्कुर सही उत्तर है गया एनना ने पहला ना बैंक देवेच एज क्लर्क जॉब किती सी फिर एनना ने टीचर ट्रेनिंग किती ओविसली अध्यापक लगगे होणगे है ना तर फिर ए चांप में करके लेक्चरर बंचयना है घोली-होली कालज ते प्रेंसिपल बनचयना यानि एक नॉर्मल अध्यापकतों किते तक मेह जान जानदेया ठीक है ते गुरुनानक कालज गृर्दास पुर्तो एहे बतौर प्रेंसिपल सेवा मुक्त भी हुंदेया है portfolio आंदे 8. प्रशन शुजान सिण हेठा विचो किस असोसीेशन दे मैंबर रहे पारत दे प्रगतिवादी लेखकान दे असोसीेशन एफ्रो एजुया दे लेहखक असोसीेशन दोनों या एनर दे विचो कोई वी नहीं येस प्रशन नमबर आठ देले उत्तर करो की होगा जी वेरी गुड जिनना ने वी दोन्नों आंसर किता है उन्ना दांसर है बिल्कुल सही बहुत सारियां एदानियां असोसियेशन्स एंड सबामा हैं जीदे वी चैना ने परदान गी भी किती है ति मीम्बर शिक वी लई है ठीक है जीदे किसी देखे आएनना दोन्ना दे विचता हैं है एज मेम्बर कम कर दे रहाएं एदे तो बिना जड़ी केंदरी पंजाबी लेखक सब है ओदे वी चैना ने परदान गी किती नाल दे नाल पंजाबी साहित अकादमी लुद्याना दे विचे है सीनियर उपपरदान बन के रहने नोवा प्रशन है सुजान सिंग ने शुरुवात विच किस तरह दिया कहाणिया लिखनिया शुरू कितीया लम्मिया छोटिया शिख गुरुदिया कथामा या फिर एनाडे विच्चो कोई भी नहीं थैंक यू सो मच संप्री जी देखो बच्चा तो अड़े जड़े कमेंट सेंड लाइक सुन देया ना ओही दस्त देया कि हाव आई टीच राइट ता मिन्हों लगता है कि अगर तुसी ओ चीज दिखा देयो तो अड़े ली मतलब तो अड़े टीचर देली एक गुड जैस्चर ही हुंदा है हाना तो अ Be Ba Adda B बिलकुल ठीक है एन्ना ने स्टार्टिंग देविच लिख fy शोटिया कहाणिया ऑके खास करके दब्बे कुछ ले लोकां दे बारे देविच लिख्य दे जिन्निया विन्ना दिया चोटिया कहाणिया है।ो अन्ना नू वर्ड लेवल दिया ॥निया नाग मनी प्रीत लड़ी प्रशन नमबर दासे देले आंसर करो ओकी दूस्चे अंदा अंसर बी यानिकी पांच दर्या दे रहे हो बट इस दा अंसर की है लिखारी ठीक है असी अथे हुनना दो कहानिया याद रखनी है दो कहानिया ने दो रचनामा याद रखनी है इक दा एनना दा पहला लेख तव्याःवाला वाज़ा दूसरा एनना दे कहानी पुलेखा एननू महिनावार मैगजिन की दे चापया गया लिखारी दे विच और चापया किनना ने सी? ससा ससा अमोल ने चापया सी ठीक है जी एक दोनों याद रखने है अगे है ग्यार्मा प्रशन हेठा मिच्चो सुजाल सिंग्धियां समुच्चियां तहाणियां दा संग्रेंदसो अमर्गुरु रिश्मा नरकाने देवते स्वाल जवाब सारे पत्ते कोई गहल नहीं सोनी जी हो जाएगा तो इसी कम होर कर सकते हो जेड़े स्टुडेंट्स चांदे हैं कि आपां फास्ट स्लीबस कर लिए ओना प्ले लिस्ट देविच चले जाओ प्ले लिस्ट विच तो आन्नू जदो मैं मास्टर केडर दी त्यारी करवाई सी न तो सारे दे स काफी सारा स्लीबस कवर हो जुगा खास करके लेक्चरार वाले बच्चे यूजीसी वाले थे एटीटी वाले जिन दा पेपर ओन वाले है ठीक है ओकी इस प्रशन दा आंसर बिलकुल ठीक है एह हो जुगा सारे पत्ति देखो सारे दा मतलब समुच्चे ही हों दा न ता एन समुच्या कहानियां दा संग्रय है गया और इस दा साल रहेगा उन्नी सो बन में ओके अगे देख दिया बार्वा प्रशन पत्तर ते सरादा साल दस सो उन्नी सो इकताली च्याली बाठ या फिर बहत्तर अच्छा ओके-ओके सोनी जी मैं ट्राइ कर दिया थोड़ा अगर मुश्किल नाल हो पांदा है ना बार्वें देली आंसर हम ओके सी आंसर नहीं बिल्कुल ए हो जोगा डी यानि कि उन्नी सो बहत्तर दा टाइम ठीक है बाकी भी देख लिए गल कर देयां उन्नी सो इकताली एंदे विच एनना दा पहला कहानी संग्रय आंदा है नाम की है अन्नी सो इकताली ना दितता होई फेर तुस्य उन्नी सो इकताली लगा सकते हो इंपोर्टेंट की हो दे बारे कि एनना दा पहला कहानी संग्रय है गया उन्नी सो चाली वेच आएगा दुख सुख तो पिछो उन्नी सो बाठ देविच स्वाल जवाब और उन्नी सो बहत्तर देविच आएगा पत्तन तेसरां ठीक है नहीं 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 स्टार्ट नहीं लगा न ओ गलत हो जुगा वैसे तुसी देख्या होएगा कि अक्सरी जदू एड़ा ने कॉंट्राडिक्टरी क्वेश्चन होंदे है न जिन्ना ने दो दो तिन तीन आप्शन आ लागला किताबाच मिल जान ता ओ ता उन्नू पेपर च प्वेश्चन दा आंसर ठीक लगदा है उन्ना ने तो आड़ी नी सुननी तुसी केड़ी किताब चो पड़े राइट चलो चलिए तेरमा प्रशन सुजान सिंग्धियां चोण्वियां कहानियां दा संग्रेंदसो पत्तन ते सरां मोतियांडी माला लाली ते हर्याली सारे या फिर एक अते दो प्रशन नंबर तेरां उत्तर गरो जी तेर अंदेली तो आड़ा आंसर आ रहे आब है डी मतलब सारे बिल्कुल ठीक है गया पत्तन ते सरां एंडा साल उन्नी सो बहत्तर मोतियांडी माला उन्नी सो इकत्तर फिर लाली ते हर्याली दा आई डोननो एक सात्त सुरां ठीक है सात्त सुरां दा साल रहेगा उन्नी सो पचत्तर दा राइट एदा मतलब सारे आंसर आजू चोदमा किस कहानी विच्च जत्थेदार लोकाने हित्त दी गाल करन वाले वरकरनू जी पहेठा कुचल के मार दिन्दा है मनुखते पशू मुगल खालसा एक्जाक्टली गुंता जी इस वारी ते नहीं होया रिली चोदमे दा बिल्कुल ठीक है मनुख अते पशू ठीक एंदे विच फिर दिखाया कि गया तार्मिक जुनून नू दिखान दी कोशिश किती गई है मनुख अते पशू दे विच्च छीक है तिजेडा मुगल खाल मनुख यह नहीं दिखाया मनुख दा ओच रित झिस दे विचो औरचink। गव माता देविच एना नहीं दिखाया है कि जदो साड़ा देश गुलाम होया ना और क्यों होया क्योंकि अंग्रेजा ने साननू यानि हिंदुआं मुसल्माना ते सिखानू मूरक बनाया जिस करके फिर गुलाम में आई और 1947 वांडवी ता होई है नहीं ता इंडिया ते पाकिस्तान कदी अलाग होंदे ही नहीं चीक है पंदर मां पीखन शा पचान ते एक्सिडेंट एक कहाणियां जिणी है एनना देविच केडा पक पेश किता गया है हाई एथे पीखन शा लिख्या गया हाना सुरी पीशन तपस्या ठीक का लिओ क्रेक्शन रिक्वाइड है चलो देश दी वांडदा दर्द औरत प्रती हमदर्दी बंगाली लोकां दा दुख या फिर मजदूरान दी बुरी हालत मैं लड़ा पंदरवे लिए तुसी भी ताहां रुक गया हाना कि ऑप्शन गलस या थे बिलकुल ए हो जुगा औरत प्रती हमदर्दी यानि कि बी आंसर आजानाया सुजान सिंग केंदे सी मजदूरान दी लूटता हुंदी है पर मजदूरान आनों ज्यादा ओरता दी लूट हो रही है ऐसलिए एनना ने अपनिया कहानिया विच ओरता प्रती हमदर्दी नू चंगी तरह दिखाया और एनना ने कि फैनैंशली वचारियां वीक हुंदी है इसलिए मर्द जिन्नेवी तसीहे दिन दिया चुप चापो हो बरदाश कर लें दिया ठीक है ते सारिया कहानिया इसे ही पक नूँ पेश कर दिया अगे सुजान सिंग नूँ किस कहानी संग्रैन लई साहित अकादमी अवार्ड मिल्या अच्छा हुन साहित अकादमी नूँ बहुत ही ज्यादा डिटेल देविच करवाया हुया है तो अनू दुनिया विचो कितों भी साहित अकादमी देली प्रशन पुछलेया जाएगा ना पंजाबी दे पेपर देविच तो आड़ा गलत नहीं होन वाला एं मेरी गैरंटी है ठीक है ता ओवाला सेशन जर बिना जड़ा खुंबान दा शिकार है एदेली एनननो पाशा विबाग ने सनमानित किता सी गा ओके और सवाल जवाब देलेई एनननो डॉक्तर अवतार सिंग अवार्ड मिल्या सी ओके लिंक में डिया शेयर करूंगी टेलीग्राम दे उपर अगे चल दिया स्तार्मा रास अमरितपाल जी टेलीग्राम बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है अगर तुसी ओनलाइन क्लासेज लगान दियो किसे भी चैनल दिया ठीक है तब प्लीज टेलीग्राम नो जरूर जोइन कर लेना बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है ओके हां जी बिलकुल यूट्यूब द आदमी अवार्ड एरिवडिशन स्टाडिस ताव उतना दे सामने आ जुगा ओधा ठीक है बिलकुल ठीक है एदा उत्तर हो जुगा रादा जो की रास लीला कहानी दी नाइका है ठीक है और एदे वी चुन्दा है कि ऐस लड़की दा व्या एक बुड़े नल कर दिन दिया ह उन उन्नों अपनी आत्मा दी तरिपते दी जरूरत हुंदी है ओ कि तो लब दिया हो आठ तो नो साल दे एक लड़के तो आसरखना स्टाट कर दिन दिया है ता एदा फिर सुजान सिंग ने की दिखाया कि इस तरी दी हालत बहुत ज्यादा बुरी है गी है पर क्यों क्यों किस जड़ा सड़ा समाज है उन्दी तक्यान उसी सोच करके नाल दिनाल फिर एन ने एन दे विच दिखाया अन जोड़ व्यादी समस्यानू वी ओके अठारवा है बारू किस कहानी दा पातर है कुल्फी बागांडा राखा इंतिहान रजाई हां जी अठारवें दे लिए इसना आंसर हो जुगा बागांडा राखा यानि की बी उत्तर होएगा एंदे वेचे दिखान दे है कि जड़े पुंजी पती हुंदे है उन्ना देली गरीव दी जिंदगी दी कोई वैल्यू नहीं है बारू जड़ा लड़के है एक सेट दे को लोग काम करदा हुंदा है बहुत बिमार हुंदा है बट फेर भी जड़ा सूट हुनदा है वो बागांडा वेच बिमारेचे होंदे कोल काम लेंदा है जिदेनाल इस लड़के दी मौत हो जाने वेचे पहयां थी और आप पर它ेंज किता है बागांडा राखा कहानी दे विचा उन्निवां है केड़ी कहानी वीच सुजान सिंग ने वेशवा दे उदार दा नवेकला टंग पेश किता है नेड़े तेड़े डेड़ आदमी परदा सारे प्रशन नंबर उन्नी आंसर करू जी वेली गुड जिन्दा नेवी अठारवें दा सही आंसर किता है शबश डेली क्लास लेन वाले बच्चे न पेपर देवे जाके तो उन्हों याद आओगा नेरी अवाज भी आच्छली ठीक है और तो उन्हों फाइदा होगा पक्का कॉंस्टेंट रहना बहुत जादा जरूरी है उन्नी में दा डी नी आना जी ए हो जुगा डेड आदमी मैं तो नो जान बुझ के अधन आओप्शन सपान दिया ताके तो नो पता होवे की जिड़ा पेपर सेट करूगा ना उन्ना माइंड किस्तना दा हो सकता है ज़रूरी नहीं है कि सिंपल चीज हमेशा सिंपल होवे दिखन देवे तोन आप्शन सिंपल लागरियां हों दिया राइट यसी ज्यादातर कोशिश कर देयां सारे वाली आप्शन नों चुककन दी तो अनू पेपर वेच उल्टा भी आ सकते हैं इसलिए बहुत त्या अनल प परश करना पएगा दुनिया ता ही समझेगी उन्दी वैल्यू नू ठीक हैं चाहे अदेच उन्दी जान भी चली जए नेडे तेडे देवे चैना ने दिखाया है कि मर्द और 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 औरत इकको ही गड़ी दे दो पईये हुंदे हैं दोना दे नाल ही जिन्दगी चलेगी परदा कहानी एंदे वेचे क्रांती का रिपाक सामने लेके आंदे हैं ते समाज दियां गलत कद्रा कीमतां दे विरुद बोल दे नजर आंदे ने हैं अगे है आज दा लास्ट प्रशन कलम जाग पई किस तरान दी कहानी हैं काल्पनिक तार्मिक इतिहासिक रुमांटिक व देली पूरे आठ वजे अपना आप आजा गरू संडे सिरफ चुट्टी हुंदी है ठीक है संडे नों आपका कुछ नी गरना हुंदा ओ तो आडेली ब्रेक हुंदी क्यालो या रिविजिन सेशन वी बिंदेली सॉरी बिल्कुल ठीक है एह हो जुगा काल्पनिक कहानी है न इस तरह अगर तो नो थे काल्पनिक लिख्या ना आए और इंग्लिश दा वर्ड आजे फैंटसी क्योंकि फैंटसी इस इकुल तो कल्पना हाना ता फेर तो तो थे फैंटसी लगाओगी राइट अदर्वाइज ए होएगी पंजाबी देविचे काल्पनिक कहानी ओके जांसिंग असी सारा सारा सेशन ओवर किता कल हसी हुन अगले कहानी कारदेनाल मिलांगे राइट तिल दन गुद्देट अवर्ड एवर्ड टेक्या और जेड़े सेशन ओवर हुन दिया ना ओंदेट पाद प्लीज निचे कमेंट्स कर ले अगरो बड़ा अच्छा लगेग वर्याम संदु छीक है काल दा टॉपिक वर्याम संदु ओर राइट ओ थैंक यू बाबाई